हेलो एवरीवन, आज मैं कुछ अलग ख़ास रेसिपी लेकर आई हूँ। आपने kadhi pakora तो बहुत खाया होगा, पर क्या आपने पनीर का कढ़ी बड़ी खाया है? जी हाँ दोस्तों, आज मैं पनीर का कढ़ी लेकर आई हूँ। बहुत ही ख़ास रेसिपी है, टेस्टी बहुत बनकर तैयार होता है। अगर आपने इस तरह से बना लिया तो अगले बार से पनीर का ही कढ़ी खाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो बर्तन लिया है, तो आपको जो भी बर्तन सूटेबल लगे उसमें आप बनाइएगा। देखिए होता क्या है ना कि मैंने एक छोटा सा पॉट जैसा लिया है बर्तन, और इसको लोटा कहते हैं कई जगहों पर। तो इसमें मैंने दो चम्मच चना बेसन डाल दिया है। ध्यान दीजिएगा, चना बेसन में ही बनाइएगा, रवा बेसन में मत डालिएगा। यहाँ पे तीन चम्मच मैं दही डाल रही हूँ। दही बिल्कुल फ्रेश लेना है, खट्टा दही मत लीजिएगा वरना टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अधिक मात्रा में हल्दी पाउडर लिया है, स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। आप चाहें तो आमचूर पाउडर के जगह पे चाट मसाला भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो तरह का प्याज तैयार किया है, एक बिल्कुल बारीक कटा हुआ, ये देखिए बिल्कुल चॉप बारीक है, और एक लंबा स्लाइसेस में मैंने काट लिया है। जो लंबा मैंने काटा है ना उसको डाल देना है इसमें। और आधा प्याज है मैंने लिया है, ठीक है। आधा प्याज मतलब पूरा एक प्याज था, एक प्याज को आधा मैंने लंबा काट लिया है और आधा चॉप करके काट लिया है। पानी इसमें डालेंगे और काफ़ी बढ़िया से इसे घाट लेंगे। देखिए कितना आसानी से ये बिल्कुल छोटा सा पॉट में, छोटा सा बर्तन में हो जाता है। आप इसे भगोने में भी बना सकते हैं, ग्लास में भी बना सकते हैं, जिस चीज़ में आपको सुविधा लगे उसमें आप बना सकते हैं। चलिए हमारा ये बिल्कुल बनकर तैयार है। अब पनीर का तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने paneer लिया है। तो देखिए पनीर का मात्रा जो है ना आप अपने अनुसार रखिएगा, आप इसमें कितना paneer डालना चाहते हैं। और paneer को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। देखिए छोटे-छोटे टुकड़ों में अगर paneer काटते हैं तो काफ़ी बढ़िया सा ग्रेवी में जाता है, मतलब कढ़ी में, और मतलब बहुत ही अच्छा होता है खाने में भी। बड़ा-बड़ा टुकड़ा कुछ अनकंफर्टेबल जैसा फील होता है, तो काफ़ी छोटे-छोटे टुकड़ों में paneer को काट लेंगे। देखिए paneer हमारा बिल्कुल कट चुका है। तो अब एक अलग बर्तन में लेना है बेसन। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच से बेसन ले लिया है और बेसन में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, काफ़ी थोड़ा डालेंगे, ठीक है। और इसे काफ़ी बढ़िया से फेंट लेंगे। फेंटना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, फेंटिएगा इसे तभी ये अच्छा बनकर तैयार होता है बरी। तो थोड़ा सा और मैंने पानी डाल दिया है और गाढ़ा सा पेस्ट आपको तैयार करना है, अधिक मात्रा में पानी मत डालिएगा। गाढ़ा सा पेस्ट तैयार कर लीजिएगा और इस तरह से खूब बढ़िया से आप घाट लीजिएगा। देखिए इस टाइम ना हल्दी नमक मत डालिएगा। सबसे पहले आपको बेसन को ना खूब बढ़िया से फेंट लेना है। तो देखिए मैंने काफ़ी देर तक इसे फेंट लिया है और फेंटने के बाद आपको इस तरह से पानी में डालकर चेक करना है। अगर ये जो पेस्ट है ऊपर तैर रहा है तो आपका बिल्कुल परफेक्ट पेस्ट बनकर तैयार है। देखिए मैं आपको फिर से दिखाती हूँ।
नज़दीक से ये कितना बढ़िया सा ये तैर रहा है ऊपर, बिल्कुल ही तैर रहा है। और जब तक नीचे बैठे तब तक आपको फेंटना है, ठीक है। नीचे जब बैठ जाएगा, पानी के नीचे चला जाएगा, तब तक आप फेंटते रहिएगा। जब तक ये पानी के ऊपर नहीं आता है तब तक आप इसी तरह से फेंटते रहिएगा, ठीक है। तो चलिए हमारा बहुत ही अच्छा सा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब इसमें हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार दोनों को डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पे कढ़ी बरी में ना थोड़ा हल्दी का मात्रा अधिक ही डाला जाता है, ठीक है। तो थोड़ा सा हल्दी अधिक रखिएगा। अब इसे काफ़ी बढ़िया से मिक्स करेंगे। यहाँ पे मैंने डाला है हींग का पाउडर। तो हींग का पाउडर मैंने दो चुटकी लिया है। यहाँ पे मैंने छोटे चम्मच से एक चम्मच धनिया पाउडर भी डाल दिया है। काफ़ी बढ़िया से मिक्स करेंगे। तो देखिए अब यहाँ पे कटा हुआ paneer लेना है और paneer का एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे और इसके अंदर से डीप करेंगे, काफ़ी बढ़िया से लपेटते हुए इसे तल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का प्रयोग किया है। आप चाहें तो सरसों तेल में बनाइए या फिर रिफाइंड तेल में बनाइए, आपकी अपनी ये चॉइस है। तो इसी तरह से सभी को paneer को बेसन में लपेटते हुए डाल देंगे और मीडियम आंच पे पलटते हुए काफ़ी बढ़िया से इसे सेक लेंगे। सभी को मैंने डाल दिया है। अब इसे अलटते पलटते हुए काफ़ी बढ़िया से मीडियम आंच पे फ्राई करके निकाल लेंगे। और देखिए मैंने इसमें ना सिर्फ आधा paneer ही डाला है और आधा से ज़्यादा मात्रा में paneer मैंने बचा लिया है। देखिए आप भी इसी तरह से बनाइएगा, ठीक है। मैंने आधा को सिर्फ फ्राई किया है बेसन में लपेट कर और आधा को बचा लिया है। देखिए हमारा बहुत ही अच्छा सा ये फ्राई हो चुका है। तो अब मैं इसे निकाल रही हूँ। तो देखिए हमारा आधा बेसन वाली paneer है और आधा सिंपल paneer है। अब इसी कढ़ाई में मैंने आधा तेल निकाल लिया है और कुछ तेल इसमें मैंने रहने दिया है। और इसमें मैंने डाला है छोटे चम्मच से एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच साबुत धनिया और यहाँ पे मैंने लहसुन डाला है। तो लहसुन काट कर डाला है, चार से पाँच कलियाँ हैं और इसे काफ़ी बढ़िया से फ्राई होने देंगे। यहाँ पे मैंने फिर से दो चुटकी हींग डाला है और इसे काफ़ी बढ़िया से फ्राई होने देंगे। जब लहसुन का कलर हल्का चेंज हो जाए तो यहाँ पे जो बारीक कटा हुआ प्याज हमने जो काट लिया था उसे भी इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे मेरा आधा मात्रा है प्याज का, ठीक है। और यहाँ पे फिर मैं डाल रही हूँ करी पत्ता। तो ये सुखाया हुआ करी पत्ता है तो मैंने एक मुट्ठी डाल दिया है करी पत्ता। काफ़ी बढ़िया से इसे भून लेंगे। देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है, थोड़ा ये भूरा भूरा रंग का हो गया है। तो यहाँ पे मैंने एक बारीक कटा हुआ पका हुआ टमाटर डाल दिया है और इसमें डालेंगे फिर से हल्दी पाउडर। तो बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर यहाँ पे डालेंगे। फ्राई करते हुए टमाटर को काफ़ी बढ़िया से गला लेना है। धीरे धीरे धीमी धीमी आँच से फ्राई होगा। अब देखिए यहाँ पे जो हमने एक पानी पेस्ट तैयार किया था ना, दही और बेसन का, उसमें थोड़ा सा और मैंने पानी डाल दिया है और अब इसे अच्छी तरह से घोल लेंगे। और घोलने के बाद जो हम यहाँ पे फ्राई कर रहे हैं ना टमाटर और मसाला को, उसी में बिल्कुल आंच को तेज़ रखेंगे अब डालते समय और इसे डालते समय चला लीजिएगा, कढ़ाई में डालेंगे और और इसे कढ़ाई में डालने के बाद फटाफट लगातार इसे चलाते रहिएगा। आंच को आप मीडियम रखिए या फिर तेज़ रखिए, लेकिन फटाफट आपको चलाना है और काफ़ी देर तक आप चला लीजिएगा जब तक ये बबल्स अपने आप मतलब उबाल अपने आप आने न लगे, तब तक आप लगातार इसे चलाते रहिएगा। और जब बबल्स यानी कि उबाल आ जाए तब धीमी धीमी आंच पे आप 10 मिनट के लिए पका लीजिएगा। देखिए ये कढ़ी जो है वो पकते पकते काफ़ी गाढ़ा होते जाता है, तो आप अपने कढ़ी के अकॉर्डिंग आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर जितना आप गाढ़ा पसंद करते हैं उतना आप कर लीजिएगा। चलिए अब इसे कैसे पहचानेंगे कि ये पक चुका है कि नहीं, तो चलिए अब बताती हूँ, मैं इसके ऊपर आप लीजिएगा ना तो बिल्कुल ही वाइट वाइट सा हल्का हल्का सा सर्कल जैसा आपको दिखेगा, तब समझ जाइएगा कि हमारा कढ़ी जो है वो पक चुका है।
करछे से बताती हूँ।
देखिए इसमें बेसन डाला हुआ है ना, तो काफ़ी ज़रूरी होता है बेसन को पकाना। तो हमारा कढ़ी जो है बिल्कुल ही बनकर तैयार है। यहाँ पे मैंने अब फ्राई किया हुआ paneerpakora डाल दिया है और ये हमारा जो कच्चा paneer है ये भी मैंने डाल दिया है। देखिए इसमें कच्चा paneer डालने से काफ़ी ये स्वादिष्ट कढ़ी बनकर तैयार होता है। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप इसमें कच्चा paneer भी डाल सकते हैं विदाउट मतलब जो बेसन घोल कर बेसन में पकौड़ा जो बनाया है ना आपने, वो बिना बेसन का भी सिर्फ कच्चा paneer भी बनाकर डाल सकते हैं। जैसे कि आपने कढ़ी बना दिया और कच्चा paneer डाल दिया। यहाँ पे मैंने सरसों तेल डाला है और सरसों तेल में मैंने थोड़ा सा हींग और देगी मिर्च पाउडर डाल दिया है ताकि कढ़ी में काफ़ी बढ़िया सा कलर आ जाए और उसका तड़का लगा दिया है। तो देखिए हमारा कितना बढ़िया सा पनीर का कढ़ी बनकर तैयार है। खाने में बिल्कुल ही अमेजिंग है और ये जीरा राइस के साथ तो बिल्कुल ही मस्त लगता है खाने में। तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर पनीर का कढ़ी बनाकर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल पे कमेंट, सब्सक्राइब, लाइक सब चीज़ कर सकते हैं। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक मैं आपको इसका सॉफ्टनेस दिखा देती हूँ कितना बढ़िया ये सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ। देखिए बिल्कुल अलग-अलग हो गया है और paneer भी चींऊ जैसा नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट है। मैं आपको फिंगर से दबा कर दिखाती हूँ, देखिए। Thank you so much.